नमस्कार आप देख रहें न्यूस 24 फरस्ट एक्सप्रेस और मैं हूँ आपके साथ सीमा बढ़ते हैं खास खबरों की और भारत निर्वाचन आयो के निर्देश अनुसार सभी विधान सभा के पोलिंग बूतों पर जहां पर मतदाता अपना वोट डालते हैं विगत 7 नवंबर 2021 से 28 नवंबर 2021 प्रतेग रविवार को मतदाता जागरुकता शिविर संचालित हो रहा है बतादे हरदोई भारत निर्वाचन आयो के आदेश अनुसार सभी विधान सभा के पोलिंग बूतों पर जहां मतदाता अपना मतदान डालते हैं नवंबर 2021 में प्रतेग रविवार को मतदाता जागरुकता शिविर कायोजन किया जा रहा है जिसमें सुभा 10 बजे से शाम 4 बजे तक फोटो मतदाता सूची प्रदर्शित की जाएगी जिसे देखकर आप ही सुनिचित कर सकते हैं कि आपका नाम मतदाता सूची में है या नहीं यदी है तो उसमें कोई गलती तो नहीं यदी कोई गलती है तो आप सुधार के फोर्म इसके अत्रिक नए बोटर कार्ड के लिए नया फॉम भरा जाएगा नया बोटर कार्ड बनवाने के लिए आवशक दस्तवेज हैं आवे दगदुआरा दो रंगीन पासपोर्ट साइस फोटो राशनकार्ड की फोटोकोपी या अधार कार्ड की फोटोकोपी या जन्तिती प्रमांट पत्र की फोटोकोपी 18 वर्ष आयू पूर्ण होनी चाहिए घर के किसी एक सदस्ते के वोटर कार्ट की फोटोकोपी आधि कागजात लेकर अपने पोलिंग बूत पर जाकर नया वोट बनवा सकते हैं यदि आपका वोटर लिस्ट में नाम नहीं है तो फॉर्म छे भर कर अपना नाम जुड़वा सकते हैं आप जब तक देखते हैं चोड़ा सब्सक्राइब कर देखते हैं आप यह बताएं शासन के निदेश्या अनुकार जो नए वोटर लिस्ट में नाम सामिल हो रहे हैं और जो म्रतक हैं उनके कैंसिल किये जा रहे हैं आप लोग के द्वारा उसमें बताएं आज क्या पोशिशन चल रही है अब ही तक कितने हो गए हैं नए बोटर कार्ट के लिए आवेदन कितने आगे हैं इसा आए यहां पर चार बूट है इसके अनुकार जी जी तो हर बूट पर अलग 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 आए हैं लगवक्त हर बूट पर चार पाँ चार मागे हैं बढ़ने के लिए उसने बढ़ने के लिए आए कितने आए हैं शंसोदन के लिए एक ही आया है और नया बनने के लिए नए आवेदन कितने आए हैं चार पाँच आ चुके हैं फिलहाल के लिए इतना ही खबरों का सिलसिला लगातार जा रही है आप बने रहे हैं न्यूस 24 फरस्ट एक्सप्रेस के साथ नमशकार